भारत में बहुत से ऐसे महान राजा पैदा हुए जो अपने शौर्य, पराक्रम और प्रजा की सेवा के लिए जाने जाते हैं। उन्हीं राज्यों में से महाराजा भोज भी शामिल है जो अपने पराक्रम और हिंदू धर्म उद्धार के लिए जाने जाते हैं। आज इस वीडियो के जरिए हम आपको राजा भोज का इतिहास और उनके जीवन के बारे में बताएंगे। भारतवर्ष में हजारों राजाओं की कीर्तियां लोकोक्ति और लोक कथाओं के माध्यम से सुनाई जाती है। उन्हीं लोकोक्तियों में से राजा भोज के विषय में एक लोकोक्ति बहुत प्रचलित है। भारत में लोकोक्ति के माध्यम से अक्सर कहा जाता है कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, जो राजा भोज के उच्च आदर्श और उनकी उदार प्रकृति की ओर संकेत करता है। हिंदुओं के महान पराक्रमी राजा भोज का जन्म उज्जैन नगरी में नौ सौ अस्सी ईस्वी में हुआ था, जो अत्यंत प्रसिद्ध महाराजा विक्रमादित्य की राजधानी थी। महाराजा भोज भी उन्हीं के वंशज थे जिनमें उन्हीं की तरह पराक्रम और कुशल नेतृत्व भरा हुआ था। राजा भोज अपने पराक्रम और सुशासन के बल पर भारत ही नहीं अपितु संपूर्ण विश्व में नव विक्रमादित्य की ख्याति प्राप्त की। साहित्य में हुए कई शोधों के अनुसार राजा भोज के साम्राज्य विस्तार से जुड़ी बहुत सी जानकारियां मलयालम भाषा में मिली है, जिनके अनुसार राजा भोज का साम्राज्य मालवा से केरल तक फैला हुआ था, जो अपने आप में बहुत विस्तृत क्षेत्र है। राजा भोज के साम्राज्य की राजधानी धार मालवा क्षेत्र में उपस्थित थी, जहां परमार वंश के राजाओं ने आठवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी तक राज्य किया और धार को अपनी राजधानी के रूप में घोषित किया था। इनके भीतर केवल कुशल शासन ही नहीं अपितु ये एक विद्वान राजा भी थे, जिनकी राज्यसभा में तकरीबन पाँच सौ विद्वान शामिल रहते थे। महाराजा भोज साहित्यिक प्रतिभा के बहुत धनी थे। उनके भीतर साहित्य के प्रति बहुत लगाव भरा हुआ था। उन्होंने साहित्य में बहुत सारी रचनाएं की हैं और साहित्य के गौरव को गाया है। भारतीय इतिहास में महाराजा विक्रमादित्य को हिंदू कैलेंडर के जन्मदाता के रूप में माना जाता है, जिससे उनके धार्मिक प्रेम की पुष्टि होती है। ठीक उसी प्रकार धर्म और अपनी प्रजा के कल्याण से संबंधित अच्छे कार्यों के लिए उन्हें उनके पूर्वज महाराजा विक्रमादित्य के नाम पर नव विक्रमादित्य की संज्ञा दी गई थी। राजा भोज के साम्राज्य और उसके विस्तार से संबंधित कई शिलालेख और ताम्रपत्र पाए गए हैं, जो एक हज़ार दस से लेकर एक हज़ार पचास के बीच तक लिखे गए थे। महाराजा भोज का संबंध, रिलेशंस ऑफ raja bhoj. Maharaja Bhoj भारतीय इतिहास की गाथाओं में अमर महाराजा विक्रमादित्य के वंश के थे और अपने पूर्वजों की भांति इन्होंने भी अपने शौर्य के बल पर दुनिया भर में अपनी कीर्ति स्थापित की। महाराजा भोज के पिता का नाम सिंधुराज और उनकी पत्नी का नाम लीलावती था। इनके पिता सिंधुराज विक्रमादित्य के वंशजों की श्रेणी में प्रसिद्ध राजा मुंजराज के भाई थे। महाराजा भोज का धार्मिक प्रेम। महाराजा भोज आज हिंदू धर्म से घनिष्ठ स्नेह था, जिसके कारण वह लगातार हिंदू धर्म और उनके उद्धार के लिए प्रयास करते रहे। महाराजा भोज को हिंदुओं के पूजनीय भगवान शिव से अत्यधिक लगाव था। वह बहुत बड़े शिव भक्त थे। अपने जीवन काल में महाराजा भोज ने रामेश्वर, kedarnath, somnath और महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर जैसे महान धार्मिक स्थलों का नवीनीकरण, जीर्णोद्धार करवाया।
मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल का नाम महाराजा भोज के नाम के आधार पर रखा गया है। यह महाराजा भोज हिंदू धर्म महान पक्षधर और संरक्षक थे, जिन्होंने हिंदू धर्म के उद्धार के लिए आजीवन प्रयास किया और अपने संपूर्ण जीवन काल में बहुत से हिंदुओं के सांस्कृतिक स्थलों का जीर्णोद्धार करवाते रहे। महाराजा भोज में इस्लाम के प्रभाव से धूमिल हो चुकी सनातन संस्कृति को फिर से नया आयाम दिया और इसके प्रकाश को सभी दिशाओं में बिखेर दिया, जिसके बल पर हिंदू धर्म और हिंदुत्व की भावनाओं को बहुत बल मिला। इस्लामी आक्रमणकारियों से संघर्ष। महाराजा भोज कट्टर हिंदू राजा थे। उन्होंने सदैव हिंदुत्व के उत्थान के लिए प्रयास किया, जिसके कारण उनका ज्यादातर संघर्ष अफगानी इस्लामी आक्रमणकारियों से हुआ, जो हिंदुओं पर आक्रमण कर उन्हें प्रताड़ित करते थे और उनका धार्मिक स्थानांतरण करवाते थे। महाराजा भोज हिंदू धर्म को बचाने के लिए इस्लाम के आक्रमणकारियों से हमेशा लड़ते रहे और उन्हें पराजित भी करते रहे। भारतीय इतिहासकारों का मानना, जब महमूद गजनवी ने एक हज़ार पच्चीस में somnath मंदिर पर आक्रमण कर उसे पूरी तरह लूट लिया था, तब राजा भोज शासन कर रहे थे। भारत का यह प्राचीन somnath मंदिर भारतीय हिंदू सभ्यता और संस्कृति का प्रतीक था। somnath पर आक्रमण करने बाद महमूद गजनवी ने मंदिर में उपस्थित बहुमूल्य चीजों को लूट लिया। जब राजा भोज को इस बात की खबर लगी तो उन्हें बहुत दुख हुआ और उन्होंने हिंदू राजाओं और सेनाओं के साथ मिलकर गजनी जाकर महमूद गजनवी पर आक्रमण कर दिया। यह आक्रमण इतना भयंकर था कि सत्रह बार भारत पर आक्रमण करने वाला गजनवी सिंध के रेगिस्तान में भाग गया। इस युद्ध में राजा भोज ने गजनवी के बेटे मसूद सालार का वध करके somnath मंदिर की लूट का बदला लिया। इसके बाद गजनवी ने भारत की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। साहित्य में हुए शोध के मुताबिक इन्होंने तुर्कों पर भी विजय हासिल की थी। इस्लामिक विरोध के कारण इनके साम्राज्य पर बहुत से इस्लामी आक्रमणकारियों ने हमला किया, लेकिन इन्होंने उन्हें हावी नहीं होने दिया। राजा भोज की निर्माण व उपलब्धियां। भारत के पुरातन इतिहास में महाराजा भोज की बहुत सारी उपलब्धियां सम्मिलित हैं, जिनका साहित्य, ताम्रपत्र और शिलालेख के जरिए कई प्रमाण पाए गए हैं। हिंदुओं के महान राजा भोज ने अपने शासनकाल में बहुत से निर्माण कार्यों को संपन्न कराया, जिनका विवरण आगे दिया गया है। एक, महाराजा भोज ने ही मध्य प्रदेश की वर्तमान राजधानी भोपाल नगर की स्थापना थी, जिसका नाम उन्हीं के नाम के आधार पर रखा गया था। दो, महाराजा भोज ने महाकालेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया, जो अपने बारह ज्योतिर्लिंग के लिए संपूर्ण विश्व में विख्यात है। तीन, महाराजा भोज ने भोजपुर में शिव मंदिर का निर्माण करवाया था, जो अपनी शिल्पकला और विशेष पत्थरों के लिए पूरे विश्व में जाना जाता है। चार, इस्लामी आक्रमणकारियों ने भारतीय हिंदू धर्म के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल को आक्रमण करके बहुत हानि पहुंचाई, जिससे इन स्थलों की गरिमा मलिन होने लगी। लेकिन राजा भोज ने इसे नवीन करने के लिए हर संभव प्रयास किया और somnath और kedarnath जैसे प्रख्यात धार्मिक तीर्थ का जीर्णोद्धार करवाया। यह उपर्युक्त निर्माण कार्य राजा भोज द्वारा करवाए गए थे, जो आज सनातन संस्कृति के धार्मिक सुंदरता के प्रतीक हैं। महाराजा भोज की साहित्य में गहरी रुचि। एक पराक्रमी राजा होने के साथ साथ महाराजा भोज को साहित्य में भी अत्यंत रुचि थी। अपने जीवन काल में महाराजा भोज में बहुत सारी रचनाएं की। इन्होंने भोज प्रबंधन के नाम से अपनी जीवनी की रचना की है, जिसमें उन्होंने अपनी जीवन और उसके उद्देश्य के बारे में सुंदर रचना की है। केवल इतना ही नहीं, महाराजा भोज में गद्य काव्य में चंपू रामायण की रचना भी की, जो उनकी की गई रचना में सबसे ज्यादा लोकप्रिय है।
साहित्यिक शोध के मुताबिक महाराजा भोज के दरबार में पाँच सौ से अधिक विद्वान रहते थे। अपनी इन चर्चित रचनाओं के अलावा महाराजा भोज ने अन्य बहुत सारी रचनाएं भी की, जिनमें चारु चर्चा, तत्वप्रकाश और प्राकृत व्याकरण जैसी रचनाएं भी शामिल है। महाराजा भोज के साम्राज्य का पतन और मृत्यु। महाराजा भोज भले ही हिंदू धर्म के शूरवीर और महान राजा थे, लेकिन मृत्यु के पहले अपने जीवन के आखिरी दिनों में उन्हें चालुक्य वंश और अन्य कुछ वंश के राजाओं से पराजय का सामना करना पड़ा। सन एक हज़ार साठ ईस्वी में राजा चालुक्य के साथ युद्ध में महाराज भोज को बुरी तरह पराजय का सामना करना पड़ा, जिससे उनका स्वास्थ्य संतुलन बिगड़ता गया और इसी दौरान उनकी मृत्यु भी हो गई। महाराजा भोज ने इस्लाम के चंगुल में फंसे हिंदू धर्म को उबारने के लिए आजीवन प्रयास किया, जिसके अंतर्गत उनके द्वारा हिंदू धर्म के धार्मिक स्थलों का नवीनीकरण कराया गया। वास्तव में राजा भोज अपने आप में ही भारतीय इतिहास की महान शख्सियत थे।